दोस्तों दुनिया भर में कई आर्टिस्ट ऐसे अधुत पिष्टेचू बना कर खड़ा कर देती हैं जिसे देखकर यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि इसे किसी इनसान में बनाया होगा आज हम आपको दुनिया भर कि कुछ ऐसे पिष्टेचू दिखाने वाले हैं जिसे देखकर आपके होस उड़ जाएंगे तो वीडियो में बने रहें पहले नमबर पर है लंडन बुस्टर आपने इनसानों को तो पूसब करते देखा होगा लेकिन क्या आपने किसी बस को पूसब करते देखा है नहीं ना तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ असल में लंडन में बनाया गया एक आर्ट है जिसे वर्ल्ड फेमस आर्टीस डेविस सर्णी ने डिजाइन किया है इसे सन 2012 में हो रहे ओलंपिक में वेल्कम के लिए बनाया गया था लेकिन अब ये लोगों के लिए एक आगर्शन का केंद्र है इस बस के दो हाथ भी लगाए गये है जो पावर्फुल हैड्रोलिक के मदद से अब डाउन होते रहते ही इस साथ में ही के बच्चे का विसाल इस्टेचू को सिंगपूर के एक गार्डन में बनाया गया है ये एक बहुत ही अद्भूत इस्टेचू है इस बच्चे को देखने पर ऐसा लगता है जैसे इसका कोई वजन ही नहीं होगा ये हवा में एक हाथ पर लटक रहा होगा इस सांदार इस्टेचू को इस्टील और ब्रोजो से मिल कर बनाया गया है इसके वजन की बात करे तो यह साथ टंका है इसके बावजूद आज के मॉडल इंजिनियर ने इस नामुम्किन से दिखने वाले चीज को मुम्किन करके दिखाया है दोस्तों इस सांदार इस्टेचू के लिए एक लाइक तो बनता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करे नमबर तीन एंटनी हाव दोस्तों एंटनी एक यूनिक और इनिक्रिटिवल आर्टिस हैं ये एक आर्टिस हैं जो मेटल और पॉलीमर जैसी चीजों का ब्योग करके इस तरह का अमेजिंग मॉबाइल आर्ट बना देते हैं इनका ये आर्ट वर्क 25 फीट लंबा होता है और इनका ये डिजाइन किसी का भी मन मोह लेता है इनकी खासियत ये है कि ये हवा की वज़ा से मूब करते हुए अलग-अलग डिजाइन बनाते हैं ये आर्ट पूरी दुनिया में बहुत कम ही लोग कर पाते हैं चौथे नमबर पर है Melting Woman Pass टकाना नाम का ये आर्टिस्ट दुनिया भर में इंसानों का अविश्वस्णी इस्टेचू बनाने के लिए प्रसिद्ध है जिहें देख कर आप भी विश्वास नहीं कर पाएंगे टकाना नाम का ये आर्टिस्ट अपने इस आर्ट को खाई या तलाग वाले जगह पर ही बनाते हैं इस फोटो में आप देख रहे हैं जो इनके एक बेहतरीन आर्ट में से एक है इसे देख के ऐसा लगता है जैसे की तलाग इस लड़की के गीलो बालो से भर गया होगा दोस्तों दुनिया में सबसे बड़ी इस टेचू कौन सी है हमें कमेंट में जरूर बताएं नमबर पांच दफ्लोटिंग टैप इस पेंड में बना ये फ्लोटिंग टैप दुनिया के सबसे अविश्वस्नी चीजों में से एक है इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे कि ये नल हवा में तैर रहा होगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये नल एक ट्रांस्परेंट पाइप के सहायता से घड़ी हुई है दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाँ लेकिन जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा धन्यवाँ